सुबह की भागदौड़ में हर रोज़ नाश्ते में क्या बनाए ये सवाल रहता है। तो आज मैं आपके साथ बहुत ही टेस्टी हेल्दी वेज पोहा की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे हम बहुत ही कम समय और कम तेल में बनाकर तैयार करेंगे।
हेलो दोस्तों, मैं हूँ कविता और मेरे किचन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हमेशा की तरह आज मैं फिर से आप लोगों के साथ एक नई और स्वादिष्ट रेसिपी लेकर के आई हूँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से निवेदन है कि अगर आपको मेरे वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साइड में जो बेल आइकन है इसे भी प्रेस करें। इससे क्या होगा कि मेरे आने वाली हर एक नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। तो चलिए देर ना करते हुए आज की मज़ेदार रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
तो ये बढ़िया सा पोहा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लगभग एक कप पोहा लिया है। वज़न में देखेंगे तो 200 ग्राम पोहा है। इसके बाद सब्जियों में मैंने लिया है कटा हुआ प्याज, मटर, गाजर, बीन्स, थोड़ा सा शिमला मिर्च, बारीक कटी हुई हरी मिर्च और इसके बाद थोड़ा सा करी पत्ता लिया है। साथ ही तड़का लगाने के लिए हमने थोड़ा सा हींग, आधा चम्मच जीरा, चौथाई चम्मच सरसों, आधा चम्मच नमक, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच नींबू का रस, इसके साथ ही थोड़ा सा नायलॉन सेव और कटा हुआ धनिया पत्ता लिया है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, पोहा को एक प्लेट में डालेंगे। तो पोहा को मैंने पहले ही अच्छे से छान के डाला था, क्योंकि पोहा में काफ़ी सारा टार्च वगैरह रहता है तो वो निकल जाने से पोहा जो है बिल्कुल खिला खिला बन के तैयार हो जाता है। अब हम क्या करेंगे, इसमें पानी डाल के इसे लगभग दो से तीन बार अच्छे से धोकर साफ़ करेंगे। तो देखिए यहाँ पर पोहा को मैंने अच्छे से धो लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर ढक्कन रखेंगे और इसे लगभग पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि पोहा जो है अच्छे से फूल जाए। इसके बाद हम इसे बनाना शुरू करेंगे। पाँच मिनट के बाद आप देखेंगे पोहा यहाँ पर अच्छे से भीग चुका है और बिल्कुल भी खिला खिला है। तो अब हम चलते हैं इसे बनाने के प्रोसेस में। इसके लिए गैस ऑन करके कढ़ाई गरम करेंगे और इसमें लगभग दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे। तेल के गर्म होते ही हम इसमें आधा चम्मच जीरा और चौथाई चम्मच सरसों डालेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पे अच्छे से फ्राई करेंगे। जैसे जीरा अच्छे से फ्राई हो जाएगा हम इसमें कटा हुआ प्याज और हरी मिर्च डालेंगे। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से प्याज और हरी मिर्च को हमने डाल दिया है। मिला देंगे प्याज को अच्छे से। मीडियम फ्लेम पे प्याज और हरी मिर्च को हम लगभग दो से तीन मिनट के लिए भुनेंगे ताकि इसका कच्चापन चला जाए। वैसे तो कांदा पोहा आपने कई बार बनाकर खाया होगा, लेकिन एक बार इस तरीके से ये वेज पोहा बनाकर देखिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार हो जाता है और साथ ही साथ हेल्दी भी है। इसके बाद हम इसमें कटी हुई सब्ज़ी ऐड करेंगे। तो कटा हुआ गाजर, बीन्स, साथ ही कटी हुई शिमला मिर्च, मटर और करी पत्ता भी इसमें डालेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने एक ही बार में सभी सब्जियों को ऐड कर दिया है। मिला देंगे सब्जियों को अच्छे से और अब हम इस तरह से लगातार चलाते हुए सब्जियों को हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे। ध्यान रखें सब्जियों को और कुक ना करें, बल्कि सब्जियों का कच्चापन दूर होने तक ही हमें इसे पकाना है। तो देखिए इस तरह से मैंने सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे दो मिनट के लिए कवर करके रखेंगे ताकि सब्जियों का कच्चापन जो यहाँ पर चला जाए।
दो से तीन मिनट के बाद हम इसका ढक्कन हटाएँगे और सब्जियों को चेक करेंगे। तो देखिए सब्जियाँ यहाँ पर काफ़ी अच्छे से फ्राई हो चुकी है और लगभग इसका कच्चापन भी यहाँ पर चला गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा हींग डालेंगे, साथ ही चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। मिला देंगे हल्दी और हींग को अच्छे से। हल्दी को हम सब्जियों के साथ कुछ सेकंड के लिए भुनेंगे। जैसे हल्दी यहाँ पर अच्छे से भुन जाएगी, हम इसमें सभी भीगा हुआ पोहा ऐड करेंगे। इसके बाद स्वादानुसार नमक डालेंगे। तो लगभग एक चम्मच के करीब मैंने नमक डाला है। मिक्स करेंगे इसे अच्छे से। ध्यान रखें पोहा को हम बिल्कुल हल्के हाथों से मिक्स करेंगे, क्योंकि पोहा भीगने के बाद काफ़ी सॉफ्ट हो जाता है, यानी कि नरम हो जाता है और इसके कारण ये टूटने की संभावना रहती है। इसलिए हमेशा पोहा को हल्के हाथों से ही मिक्स करना है। लास्ट में हम इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डालेंगे और आधे नींबू का रस भी हम इसमें डालेंगे। मैंने यहाँ पर टमाटर की जगह नींबू डाला है, आप चाहे तो टमाटर भी यहाँ पर डाल सकते हैं, लेकिन नींबू डालने से पोहा जो है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार हो जाता है। मिला देंगे सभी नींबू और नमक को अच्छे से। और अब हम लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे लगातार चलाते हुए लगभग तीन से चार मिनट के लिए फ्राई करेंगे, ताकि पोहा का कच्चापन जो यहाँ पर पूरी तरीके से चला जाए। तीन से चार मिनट के बाद आप देखेंगे पोहा यहाँ पर बन के रेडी हो चुका है और बिल्कुल खिला खिला है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और इसे एक प्लेट में निकालेंगे। तो ये लीजिए हमारा बहुत ही tasty healthy mix veg poha serve करने के लिए तैयार है। आप इस वेज पोहा की रेसिपी को सुबह ब्रेकफास्ट में या तो शाम की छोटी मोटी भूख के लिए भी बनाकर खा सकते हैं। टेस्टी होने के साथ साथ काफ़ी Healthy breakfast Recipe है, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। उम्मीद है कि आपको आज की रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलती हूँ मैं आपको एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।